एच्टी एमिल में पैक ग्राउंड जी आरो यू बैट्राउंड कलर कैसे चेंज करते हैं है ना बतलब बॉडी का कलर चेंज करना है ना ठीक है तो देखते हैं कैसे करेंगे इसको तुको हम चल चलते हैं अपने नोटपैड पे यह डिम आपको बताया था अब देखें बॉडी कलर जो हमें चेंज करना है इसके लिए हम क्या करेंगे यह जो बॉडी का जो टैंग लिखा यहां-पर एक होता है टैग एट्रिब्यूट है ना टैग एट्रिब्यूट कहा लिखा जाता है टैग एट्रिब्यूट लिखा जाता है जो ये हम बॉडी टैग लिखते हैं ना और ये एंकल ब्रैकेट बंद करते हैं यहां तो यहां पे इसमें हम टैग एट्रिब्यूट इंटल रैकेट का प्लोज इधर बढ़ते जाता है और इसमें हम टैग एट्रिव्यूट टाइप करते हैं मतलब टैग एट्रिव्यूट का मतलब क्या है कि जो हम टैग लिखे हैं उस टैग के अंदर ही कुछ और फॉर्मेटिंग के बारे में डिस्क्राइब करना इस कुछ और फॉर्मेटिंग हम करना चाहते हैं कि बारी को हम ग्रीन हो जाए शकूर तो इसके अंदर टैग के अंदर ही यह फॉर्मेटिंग को हम लिखेंगे तो क्या होता है यह ओपनिंग टैग के जो लास्ट का एंकल ब्रैकेट होता है उसके अंदर लिखा जाता है यहां बॉडी में हम स्पेस देंगे और यहां पर लिखेंगे बी जी बैक ग्राउंड की बीजी और स्पेस नहीं देना है किया और यह ओ लिखेंगे बीच में कर नाम लिखेंगे और एक और अगर हम चाहते हैं कि हमारा बडी में जितना हमें टेक्स्ट लिखा गया है उस the डेक्स का मिंगा लगर चेंज घू तो यहीं पर स्पेस देखें और हम लिखेंगे क्या टी एक स्ट टेक्स बार्य अब इस फाइल को हम सेफ कर लेते हैं और कहा चलते हैं अपने इंटर्णेट इस प्लोड पेज करते हैं और यहां पे हम पीला हो गया और टेक्स्ट जो इसमें बाडी में लिखा गया है हमने उसका कलर रेड हो गया है ठीक है लिस तरीके से आप बॉडी के बेग्राउंड कलर को और टेक्स्ट की कलर को चेंज करते हैं